नमश्कार्स वागते आप सभी कास्ट्रों तक में मैं हूँ भाफना शर्मा और इस बार का यानि की साल का आखरी सूरिग रहन इस बार पढ़ने जा रहा है 11 अगस्त को और 11 अगस्त को ही शनिवार का दिन भी है शनिशरी अमावस्या भी है वैसे तो सूरिग रहन जब भी प कि नहीं दिखेगा इंडिया में इसका जो द्रिश्य है वो दिखाई नहीं देगा लेकिन आप इसका जो असर होगा वो जाहिर तौर पर सभी राश्यों के ऊपर पढ़ेगा तो आज आपको बताऊंगी राश्यों के हिसाब से अलग अलग तरह का क्या प्रभाव बढ़ने साइबेरिया चाइना सेंट्रल एश्या में दिखाई जरूर देगा इसके अलावा नौट कानडा में भी यह दिखाई देगा तो जाहिर तो पर जब सूर्य प्रभावत हो रहा है सूर्य पर ग्रहन पढ़ रहा है तो इसका असर आपकी राश्यों के उपर जरूर देखा ज जिससे की पूरे साल आप एक तरह की नेगिटिव एफेक्ट से बच सकते हैं इसका जो टाइमिंग की बात करें हाला कि सूर तक यहां पर विजिबल नहीं रहेगा तो इसले सूर तक भी यहां पर नहीं लगेगा लेकिन जो बाहर की कंट्रीज में जो लोग रहते हैं इसका परने हाला कि 1 बच कर 32 मिनित से लेकर 5 बच कर 2 मिनित शाम तक इसका पाइमिंग रहेगा तो यह अफदी है सूरी ग्रेहन की लेकिन हम बात कर लेते हैं गर राशियों के हिसाब से तो सबसे पहली राशि क्योंकि जो सूरी ग्रेहन ही एक करक राशी में लग रहा है तो से संबंधित समस्य आए तो लेकर के आएगा लेकिन साथी में आये के नए स्त्रोत भी जोड़ेगा जी हाँ opportunities आपको मिलेंगी कही न कहीं पर आपको लाब मिल सकता है transactions से अगर properties से जुड़ी हुई transactions आप लोग करते हैं तो उससे आपको लाब मिल सकता है तो भी इश्राशी वालों के लिए एक चीज़ पर आपको सतर प्रहना है लेकिन दूसरी तरफ आपको positivity भी मिल रही है इसी के साथ हम हमेशा बात करते हैं क्योंकि जहां पर problem है समस्या है वहाँ पर उपायों की भी बात की जाती है उपाय की बात कर लें तो आप लोगों को सूरे से सम्मंधत चीजों का दान देना इस समय में जादा अच्छा रहेगा सूरे से जुड़ी हुई तामबे की चीजों का दान कर सकते हैं गुड का दान आप कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं अगर उपाय की तो आप लोगों को क्या donations देनी हैं आप सूरे की चीजों से जुड़ा हुआ दान कर सकते हैं या तो आप लाल कपड़ा, गुड़ या फिर तांबे का पात्रा आप दान कर सकते हैं किसी बिधार में, सल पर किसी बे मन्तर हो, चले अगली राशी के बार में बात करते हैं व्रिशब राशी यानि की टॉर्णल्स, तो व्रिशब यानि की शुकर की राशी, कहीं न कहीं पर चंचलता होती है से लोगों के दमाग में हर तरह से अगर देखा जाए तो शुक्र प्रभावी जो लोग होते हैं वो लग्जुरी की तरफ जादा अकर्शत होते हैं अगर बात करें आपके लिए इस सूरे ग्रहन की प्रभाव की तो विश्व राशी वालों के ऊपर आपके परसेनल लाइफ क तो एक तरह से जो सूर्य ग्रेंड एफेक्ट करेगा परसनल लाइफ में खास तोर पर दामपत्य जीवन जो है आपका दामपत्य जीवन में थोड़ी सी अज्जस्मेंट प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकते हैं लेकिन इसी के साथ साथ अगर बात करें आपके लिए प्रोफेशनल लाइफ की तो प्रोफेशनल फ्रांट पे आपके लिए उपरचुनिटीज आपको मिलेंगी साथी में जो लोगों के उपर करजा चड़ा हुआ है करजे को उतारने के बारे में जरूर सोच सकते हैं आपके लिए सूरे की बीज मंत्र का जाब करना लापकारी रहेगा ओम राम रीम रॉम स सूरयाय नमहा इस मंत्र का जाब करना खास और पे 11 अगस्त वाले दिन आपके लिए विशेश लापकारी रहेगा चलिए बात करते हैं अग्भी राशी मिथुन राशी तो मिथुन राशी याने की बुद्ध की राशी, मिथुन राशी वाले जो लोग होते हैं वैसे भी बहुत जाता इंट्लेक्चुल होते हैं, कहीं न कहीं पर ऐसे लोगों की वाणी बहुत अच्छी होती है, अगर आपकी कुडली में बुद्ध अच्छा भी है तो भी ऐसे बहुत बहुता प्रभाव चाली होते हैं, वाडी से काफी हद तक लोगों को प्रभावित कर देते हैं, अगर बात करें सूर्ग रहन के प्रभाव की, तो मिथन राश्री वाले लोगों के उपर आप लोग कन्फूजन आपके लिए बढ़ सकती हैं, कामकाज में इसकी पार को transactions तो करेंगे ही इस समय में बलकि अगर देखा जाए तो आपके लिए expand करने का समय है तो आप लोग investments भी कर सकते हैं, investments करने के बारे में सोच सकते हैं और सूरे जो होता है, मान-सम्मान का कारक माना जाता है तो मितन राशी वालों को कहीं न कहीं पे आपके लिए मान-समान, मान-प्रदिश्टा भी बढ़ सकती है सफ्थी में इसे के साथ बात करें उपाय की, तो आप लोगों को करना क्या है तामबे का पात्र आपको किसी भी मंदर में जा करके दान करना है कोशिश कीज़ेगा, ऐसा आप किसी, अगर कोई आपको पुजारी मल जाए तो बहुत ही अच्छा है लेकिन अगर पुजारी नहीं है वहाँ पे, तो किसी भी 40-45 योज की व्यक्ति को भी आप ये दान कर सकते हैं जितांबे का लोटा आप दान कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं करक राशी तो करक राशी में ही ग्रहन पड़ रहा है और आपको बता दूं कि करक राशी वाले लोगों के उपर अच्छा खासा प्रभाव देखने को मिलेगा करक राशी होती है और आप लोगों के लिए मानसिक अस्थरता लेकर के आ सकता है ये चंद्रगहन आपको साफ्थान हो जाना चाहिए कोई भी बड़ा decision या कोई भी ऐसा decision जो आपकी personal life से जुड़ा हुआ हो उसको बहुत जल्दबाजी में आपको नहीं लेना है करक राशी वालों को और खासतार पर ये भी ध्यान रखना है कि आप बहुत जल्ली-जल्ली कोई बदलाव कोई changes भी ना करें आने वाले एक महीन तक अपनी professional life में अपनी जॉब में कोई बड़ा बदलाव नहीं करें आप लोग इसे के साथ करक राशी वालों के लिए जरूरी है कि वो लोग भगवान शिफ की अराधना जरूर करें भगवान शिफ के रुदराश्टक का पार्ट जरूर करें इससे आपके मन को शान्ती म में लेगी आपकी माइन में stability बढ़ेगी चले आगे बढ़ते हैं बात कर लेते हैं अब सिंग राशी वालों की सिंग यानिकी सूरी की राशी होते हैं और सिंग राशी वाले जो लोग होते हैं थोड़े से ज़्यादा अग्रेसिव होते हैं as compared to other people इसे के साथ सब बात करू सूरी ग्रेहन के प्रभाव की तो आप लोगों के लिए आपकी अग्रेसिवनेस को बढ़ा सकता है यह सूरी ग्रेहन साथी मैं आपको बता दूँ कि जल्दबाजे में किया गया कोई भी decision आपके लिए मुश्किले लेकर के आ सकता है तो थोड़ा सा समहल जाहिए साथी मैं आपको बता दूँ कि सिंग राशी वाले लोगों को अपने खान पीन पर भी ध्यान देने की जरूरत है आपको stomach related problems या फिर digestion से जुड़ी हुई problems आपको परेशान कर सकती है तो अपने सेहत का ध्यान रखना आपके लिए जादा जरूरी है और साथी मैं अपनी सोच पढ़ जरूर करें 11 अगस्त वाले दिर चले आगे बढ़ते हैं बात करते हैं करने राशी तो करने राशी यानि की बुद्ध की राशी है और आप लोगों के लिए भी क्या खास रहने वाला है या क्या negative या क्या positive रहेगा इसके बार में बात करें तो करने राशी वालों के लिए क कहीं न कहीं पर relationship part effect जरूर हो रहा है हाला कि आप लोग कहीं न कहीं पर आपकी जो सोच है उसमें illusions बहुत जादा create होंगे लेकिन फिर भी आप last moment पर चीजों को सम्हाल लेने की शमता रख रहे हैं तो वह last moment वाली जो situation है वो जो एक time period रहेगा आपके लिए जादा खास रहे है क्योंकि आपके काम में डिलेज दिखाए दे रहे हैं बहुत जादा ग्रहन की वज़े से साथी में इस ग्रहन का प्रभाव जो है कहीं न कहीं पर आपकी परसनल लाइफ को डिस्टर्ब जरूर करेगा आप लोगों को क्या करना है अधिके जब भी कोई ग्रहन पढ़ता ह नहीं लीब्रेंस की दुला राशी दुला राशी यानके शुक्र की राशी लीब्रेंस के लिए क्या खास रहने वाला है पहली चीज तो आप लोग हर चीज को बालंस बना करके चलेंगे लेकिन दूसरी ही तरफ आपके लिए प्रोफेशनल लाइफ में और स्थर्ता दिख दिखाए दे रही हैं जो लोग सरकारी नौकरी करना चाहते हैं कि ज़रोरी है कि थोड़ी से जादा महरत किज़े एक्स्ट्रा एफ़र्ट आप लोग ज़रूर करें लुग के थे कुछ आपकी महरत पिर दिखाए देनी दूसरी चीज़ एक्सपेक्टेशन बहुत जादा हैं आप लोगों को दूसरे लोगों से तो उन उमीदों को भी कम कीजे लेकिन अपनी तरफ से इंपूर्ट जाद है दीजे तो ये ऐसे कुछ चीजें हैं जिनका तुला राशी वालों को बहुत जाद ध्यान रखना है क्योंकि आपकी राशी का मतलब ही है बालन्स यानकि तुला के समय ओम घ्रणी सूर्याय नमहा का पाठ कर लेना लाबकारी रहेगा बात करते हैं व्रिश्यक राशी तो स्कॉर्पियूंस के लिए कैसा ही ये समय व्रिश्यक राशी मंगल की राशी होती हो और व्रिश्यक राशी वाले जो लोग होते हैं कई बार थोड़े से जादे अ हो जाते हैं at times दूसरी चीज़ अगर बात करनें इस ग्रहन का कितना असर पढ़ रहा है आपके उपर तो सूरी ग्रहन 11 अगस्त को पढ़ने वाला है और आप लोगों के लिए जरूरी है कि आप इस situation में इस अवधी में आप कोई भी बड़ा decision बड़ा फैसला ना ले क्योंकि कहीं न कहीं पर गुस्से में आकर के आवेश में आकर के कोई ऐसा गलट decision ले सकते हैं आपके पैसो से जुड़ा हुआ जिससे की धन हानी हो सकती है वरिश्यक राशी वाले लोगों को तो बहुत समहल करके चलना है किसी transaction को करते वक्त कोई ऐसा बड़ा decision लेते वक्त साथ ही में personal life में भी कोई बड़े फैसले नहीं लेने है या गुस्से में आकर के कोई फैसला नहीं लेना है तो वरिश्यक राशी वाले इससे समहल करके चलें ध्यान दीजे कि यह समय जो है इसको निकल जाने दें इस समय में decision making न करें इसे के साथ वबाय की बात करें तो आप इस रोत का बात जरूर करें या आपके लिए करना लाबकरी रहेगा चले बात करते हैं साजरीरिंस यान की धनू राशी धनू राशी वाले लोगों के लिए कैसा रहेगा धनू राशी यान की गुरू की राशी है साड़े साती भी आप लोगों के लिए पीक पर चल रही है आपको बता दू शनिया मवस्या भी है 11 अगस्त वाले दिल तो आपके लिए तो बहुत ही अच्छा मौका है कि आप लोग डोनेशन जरूर कीजे अपने पित्रों के लिए दान जरूर कीजे शनिया मवस्या भी है शनि के बीज मंतर का जाब कर लेना भी आपके लिए अच्छा रहेगा या फिर ओम शम शन श्रायन महा इस मंतर का जाब कर लेना भी आपके लिए अच्छा रहेगा शनि से जोड़ा हुआ दान भी कर सकते हैं ये भी आपके लिए लापकारी है इसके अलावा, आप लोगों के लिए जो समय रहेगा ध्हनूराशी वालों के लिए आलत से बढ़ सकता है कही न कहीं पे आप लोगों की जो सोच है वो थोड़ी से जाधा नेगटिव हो सकती है और जो की आपके लिए आपको जो results देगी उसमें negativity ले किया सकती है तो आपको ध्यान किस बात का रखना है पहरी जी स्वा आलस से को त्याग देना है दूसरा काम आपको क्या करना है कि अपने रिष्टों में थोड़ी सी betterment के लिए आप खुद से initiatives लेने का प्रयास के दिजे धनुराशी वाले लोग जो है कही नगरीं पर अपनी ego को सामने ला रहे है हाला कि ज्यान बहुत जादा है अच्छे और बुरे का समझ है आप लोगों को लेकिन उसके बाब जो भी ego आपके सामने आ रहा है तो ego को साइट में रख करके अपने रुष्टों को प्रायटी जरूर दीजे और इस 11 अगस वाले दिन आप लोगों को जैसे मैंने कहा कि शनी के नीमेद दान करना लाबकारी रहेगा चले आगे बढ़ते हैं मकर राशी मकर राशी शनी की ही राशी है और मकर राशी वालों के लिए अगर देखा जाए तो यह जो सूरी ग्रहन पढ़ने वाला है इसका प्रभाव आपकी प्रोफेशनल लाइफ को डिस्टर्ब जरूर कर सकता है स्थाना अन्परोणयाने के ट्रांसर्वर्स दिखाये दे रहे हैं और आपकी जो कलीग्स हैं जो आपकी बॉस्स हैं की तरफ से कुछच ने कुछ ने मदभेद दिखायवी रहे हैं तो मकर राशी वालों को अपनी प्रोफेशनल लायक में तालमेल बनाए रखने के लिए उपाय क्या करना है आप लोगों को कोशिश करनी है कि लाल रंके पुष्प वाले जो पौधे हैं उनको सीचना है ऐसा करने से भी जो जिनकी कुंडली में सूरे कम्सोर है या सूरे के का भाव पढ़ने वाला है आपके लिए कहीं न कहीं पर आपकी हेल्थ जो है वह बहुत जादा एफेक्ट हो रही है स्वास समन्द दिखते सामने आएंगी या पुराना कोई रोग चलता आ रहा है वो रोग दुबारा उभर सकता है तो इस तरह की सिच्वेशन में आपको क्य करना है सबसे पहले चीज़ सूरे से जुड़ा हुआ दान जरूर कीज़े गुड का दान तांबे का दान या लाल कपड़े का दान आप कर सकते हैं इसके लावा आपको बता दूँ कि संधा काल के समय कोई भी ट्रैवलिंग कोई भी यात्रा नहीं करनी है या 11th of August को भी मीन राशी वाले लोगों के बार में तो पाइसंस के लिए यह जो सूरे ग्रहन रहेगा आपके लिए थोड़ी से अंस्टेवलिटी हो सकते हैं क्योंकि आट टाइमस आपको लगेगा कि आपको उपरचुनटीज मिल रहे हैं लेकिन दूसरी ही तरफ आपके हाथ से उपरच करते हैं आपके लिए जरूरी है कि आप सूरे की वीजु मंतर का जाप जरूर करें एक माला ओम राम रीम राम स सूर्य आए नमाहा तो चलिए इसे के साथ यह बात हुई बारण राश्यों की साथी में कुछ खास उपायों की आज के लिए बसता ही मुझे दीजे जासत नमस पुमें की में की साथा।rios है की बारण प्यावकम की आप जरूरा की आप के लुए तो तरूरा के लीजु प् peloल सब्सक्राता है